बिहार टीवी नई सोच नई दिशा लेकिन इस बार रंग विरंगी लाइटों में एक आकर्शन करने वाला दिया लोगों को खूब भा रहा है क्योंकि यह दिया ही तेल से जलते हैं और नाहीं घी से यह दिया पानी से जलते हैं जिसके चलते लोग इस दिये को खूब पसंद कर रहे हैं दीवावली के मौके पर घी और तेल का दीब जलाकर घरों को सजाते हैं लेकिन महगाई के चलते घी और तेल के दाम आम लोगों उसके बजट से बाहर होता है वहीं भारत के परधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने देशवासियों के कारीगरों से लोकल फोर वोकल का तरस पर समान बनाने की बात कही थी उस मिशन को ध्यान में रखते हुए कारीगरों ने घी और तेल के बदले पानी से जलने वाले दीब को तयार कर दिया अब सवाल ये है कि दिया पानी से कैसे जलता है दरसल यह दिया पानी से नहीं बलकि बैटरी से चलता है इसमें सिंसर लगा है जो पानी के संपर्क में आने पर एक्टिव हो जाता है ऐसे में ये दिया कुछ अलग हट कर है और लोगों को भी खूब भा रहा है और लोग इसकी खूब खरीदारी भी कर रहे हैं पानी से जलने वाला दिया महीं हां लोग आ है अभी इसकी अने हो गई है की लोगों से सुने कि अक्तिता। अपनी जगह पे हैं जितने लोग धार्मिक लोग है वो कुमार का दीया यूज करते हैं फॉववेंटे के लिए और आज के डिट में यूज नहीं निकल रहे हैं made in चायना यूज नहीं करना है तो made in India में इंडिया में पहली बारी स्टाइब कर दिया जो पानी से जलेगा किया नाम हुआ अपकों राहूल नाम हुआ मस्यट्टा पटना सीटी का रहने वाला हूँ